Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, आज इस क्लास में हम लोग बात करने वाले एक मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिस टॉपिक का नाम है SSC MTS Havaldar 2023 GK GS most important question, जिसमें कि फ्रेंड्स आप सभी को प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप सभी देख सके देख सकते हैं कि जैसे भी ये जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है आप सभी के लिए लिया गया है, और इसके साथ साथ क्वेश्चन के साथ साथ दोस्तों उसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स भी लिया गया है, जो कि आप सभी के लिए एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। यकीन मानिएगा फ्रेंड्स, सारे प्रश्न सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आप सभी के लिए लिया गया है, ताकि आप सभी के एग्जाम में यही सारे प्रश्न आते हैं, ठीक है ना। और देख रहे हैं कि कैसे कैसे प्रश्न आ रहे हैं एग्जाम में, SSC MTS के एग्जाम में, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते आज की इस क्लास को। और आज के इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए मोटिवेशन स्पीच, आप सभी के ऊर्जा को ऊर्जावान बनाने के लिए कह रहा है कि कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, कई जीत बाकी है, कई हार बाकी है, अभी तो जिंदगी का सार बाकी है। यहाँ से चले हैं नई मंजिल के लिए, यहाँ से चले हैं नई मंजिल के लिए, अभी तो एक पाना था, अभी तो एक पाना था, अभी तो पूरी किताब बाकी है, अभी तो पूरी किताब बाकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी अपने मंजिल को और चल दिए तो चल दिए, रुकना नहीं है, ठीक है ना। तो आज के लिए आ, स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। और आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत के संविधान का, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता को परिभाषित करता है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता को परिभाषित करता है। ये प्रश्न फ्रेंड्स SSC MTS Havaldar 2021 के एग्जाम में पूछा हुआ प्रीवियस क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो इसका ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है कि अनुच्छेद 50, बी में कह रहा है अनुच्छेद इक्यावन, और सी में कह रहा है अनुच्छेद 44, और डी में कह रहा है कि अनुच्छेद 360। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अनुच्छेद 44 में कहा गया है, ठीक है ना। अब थोड़ा सा इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बात कर लेते हैं, जो कि आप सभी के लिए एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है ना। देखिए फ्रेंड्स, खाली एमसीक्यू क्वेश्चन करने से कोई फायदा होने वाला नहीं है, जबकि आपसे एक क्वेश्चन किए उस क्वेश्चन पर हजारों क्वेश्चन कर डालिए, उसको फाड़ डालिए एकदम, उसके जो टॉपिक्स है उसको एकदम क्लियर कर डालिए, ताकि उससे कोई भी प्रश्न पूछे तो उसको हम लोग सॉल्व कर पाए, ठीक है ना। इतना कैपेसिटी होना चाहिए आपके अंदर। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कह रहा है कि जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट्स है आप सभी के लिए। पहला कह रहा है कि अनुच्छेद एक, अनुच्छेद एक में क्या कहा गया है, तो कह रहे हैं कि संघ और इसके राज्य क्षेत्र, ठीक है ना। देखिए फ्रेंड्स, मैं अगर अनुच्छेद की बात करूं तो किसी भी मैं एग्जाम की बात करता हूं, इंडिया ऑल, ऑल इंडिया की बात करता हूं, तो एक से दो प्रश्न पूछता ही। संविधान की बात करूं तो केवल संविधान की मैं बात कर रहा हूं, इससे हंड्रेड परसेंट एग्जाम में प्रश्न पूछता है, ठीक है ना। अनुच्छेद नंबर दो है कि नए राज्यों की स्थापना का प्रावधान है, ठीक है ना। अनुच्छेद दूसरा में कहता है कि नए राज्यों का स्थापना का प्रावधान दिया गया है। अनुच्छेद तीन में राज्यों के सीमा और नाम में परिवर्तन का प्रावधान, यानी कि राज्य के सीमा को आप लोग चेंज कर सकते हैं या उसके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं। अनुच्छेद नंबर तीन में ये प्रावधान किया गया है, ठीक है। अनुच्छेद नंबर अठारह का है कि उपाधियों का अंत, उपाधि जो था फ्रेंड्स उसके अंत कर दिया गया। अनुच्छेद चालीस में कहता है ग्राम पंचायतों का संगठन। अनुच्छेद पचास कहता है फ्रेंड्स कि ग्राम पंचायतों का क्या हुआ था फ्रेंड्स, गठन हुआ था, संगठन हुआ था। अनुच्छेद पचास की बात करते हैं जो कि ये मोस्ट इंपोर्टेंट हो जाता है सभी में से, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आप सभी के लिए। ये कह रहा है कि अनुच्छेद नंबर पचास, अनुच्छेद नंबर पचास कहता है कार्य कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण, का, कार्यपालिका से न्यायपालिका का जो पृथक्करण वाला दोस्तों अगर बात करें, ये जो अनुच्छेद है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अनुच्छेद नंबर इक्यावन, ये SSC MTS 20 जून वाला एग्जाम में ये प्रश्न पूछा गया था। ये जो अनुच्छेद इक्यावन की बात कर रहे हैं हम, ये SSC MTS 20 जून वाला एग्जाम में पूछा हुआ था, ठीक है ना, कि अनुच्छेद इक्यावन किससे संबंधित है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित हो जाता है, ठीक है ना। अनुच्छेद नंबर इक्यावन कहता है कि मूल कर्तव्य के बारे में बात किया जाता है इसमें। अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का राष्ट्रपति के बारे में अनुच्छेद नंबर बावन में बताया गया है, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स आपसे भी एक छोटा सा कमेंट करके बताइएगा कि आपसे को एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो कैसा लगता है, या आपसे को केवल एमसीक्यू क्वेश्चन चाहिए कि आप मैं अभी जो क्वेश्चन करवा रहा हूँ वैसा चाहिए, ठीक है ना। थोड़ा सा सजेशन जरूर दीजिएगा आप सभी, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं। प्रश्न नंबर दो करे कि सिंधु नदी ग्रेट इंडियन, सिंधु नदी ग्रेट इंडियन डिटर डेजर्ट के कहाँ पर स्थित है? तो ये भी क्वेश्चन SSC MTS havaldar 2021 में पूछा हुआ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पश्चिम में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी। अब फ्रेंड्स इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स कवर कर लेते हैं, ताकि अगर सिंधु सभ्यता की बात करें या हड़प्पा सभ्यता से अगर कोई भी प्रश्न आए तो उसको हम लोग छोड़े नहीं, ठीक है ना। तो इसका मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट्स कहता है, देखिए अगर 2021 में हड़प्पा सभ्यता से पूछा है तो क्या जो 2023 में नहीं पूछेगा? ऐसा बात नहीं है, पूछेगा, हंड्रेड परसेंट पूछेगा, ठीक है ना। पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट कह रहा है कि सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। बहुत बढ़िया, ये एक प्रश्न बन गया आप सभी का कि सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है।
दूसरा पॉइंट है, सिंधु सभ्यता की प्रथम जानकारी चार्ल्स मैसन ने दिया था। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में, कई कई एग्जामों में प्रश्न ये पूछा गया है कि जो हड़प्पा सभ्यता की जो प्रथम जानकारी थी वो चार्ल्स मैसन ने दिया था। हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट है कि हड़प्पा सभ्यता का पूर्व स्थल या पूर्व स्थल होगा, पूर्व स्थल आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री की बात करें तो हो जाते हैं वो योगी आदित्यनाथ, ठीक है ना। ये अगला प्रश्न, हड़प्पा सभ्यता के निवासी शहरी थे। हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे फ्रेंड्स वो शहरी थे। सिंधु सभ्यता के लोग पशुपति शिव का पूजा किया करते थे। जो सिंधु सभ्यता के लोग हुआ करते थे फ्रेंड्स वो पशुपति शिव का पूजा करते थे, ठीक है ना। सिंधु सभ्यता मात्र प्रधान है। सिंधु सभ्यता के लोग लोहा से अपरिचित थे। सिंधु सभ्यता का समुद्री व्यापार स्थल लोथल है, जो कि इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ये पूछता है कि सिंधु सभ्यता का व्यापार वाला समुद्री स्थल कौन सा है, तो उसका राइट आंसर लोथल हो जाएगा। घोड़े की हड्डी सुरकोटदा से प्राप्त हुआ था। सिंधु सभ्यता की विनिमय का माध्यम वस्तु विनिमय था। ठीक है फ्रेंड्स, आपसे इससे एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि अगर आपसे हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो आप तक सबसे जल्द पहुंचे। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार सूर्य भगवान और उनकी पत्नी उषा को समर्पित है? ऐसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं त्यौहार से रिलेटेड, जो कि इसका इंपोर्टेंट पॉइंट्स अभी हम नीचे लिए हैं, ठीक है ना। तो ये भी प्रश्न SSC MTS havaldar 2021 के प्रश्न एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा option number A, Chhath Puja is right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके इंपोर्टेंट पॉइंट्स की ओर बात कर लेते हैं जो कि पूरे त्यौहार से संबंधित है कि कौन सा त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है, किस राज्य से संबंधित है, ताकि त्यौहार सब अगली बार जो प्रश्न आए हम लोगों से मिस ना हो, ठीक है ना, करके आएंगे। ओणम त्यौहार केरल से संबंधित है, इंपोर्टेंट प्रश्न। बैसाखी त्यौहार पंजाब से संबंधित है, इंपोर्टेंट प्रश्न। दुर्गा पूजा उत्तरी भारत से संबंधित है। ईद का त्यौहार मुसलमानों से संबंधित है। दिवाली एवं दशहरा समस्त भारत इसको मनाता है। दिवाली और दशहरा की बात करें तो ये समस्त भारत में मनाया जाता है, ठीक है ना। पोंगल त्यौहार तमिलनाडु से। दीफू या बिहू त्यौहार असम से, असम के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत जी हो जाते हैं। नहीं, अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर फोर का रहा है कि प्रमोद सावंत जी तो गोवा के मुख्यमंत्री हो जाते हैं, ठीक है ना। आ, अगले प्रश्न है चार नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शासक मौर्य राजवंश से संबंधित नहीं था? निम्नलिखित में से कौन सा शासक मौर्य राजवंश से संबंधित नहीं था? ये भी SSC MTS 2021 में पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है ना। इसका राइट आंसर हो जाएगा बिंबिसार, ऑप्शन नंबर डी।
अगला प्रश्न की बात करते हैं प्रश्न नंबर पाँच, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की बात करें तो विलियम वेटिंग था, जो कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते थोड़ा सा। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स था। यही एक दो क्वेश्चन चुनिंदे पूछ लिए जाते हैं बंगाल से ऐसे बात करें तो, ठीक है ना। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटे बे माउंट बेटेन हो जाता है, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं प्रश्न नंबर सिक्स, भारतीय संविधान के किस भाग को उसकी आत्मा के आख्या प्रदान की गई है? कह रहा है कि भारतीय संविधान के किस भाग को उनकी आत्मा के आख्या को प्रदान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्रस्तावना, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ए का। अगले प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं प्रश्न नंबर सेवन, कह रहा है कि विश्व के चारों ओर यात्रा करने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? थोड़ा सा फास्ट करें फ्रेंड्स ताकि टाइम ज़्यादा होने वाला है, ठीक है ना। तो विश्व के चारों ओर यात्रा करने वाला जो प्रथम व्यक्ति था उसका नाम था फनीनेड फर्डिनेट मैगलन। फर्डिनेट, यहाँ पर फर्डी ऐसे रहे, फर्डी फर्डिनेड फर्डिनेड मैगलन हो जाएगा। Option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बंगाल के संसद का क्या नाम था? ये भी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड प्रश्न है। तो बंगाल बांग्लादेश के शासक की बात करें तो इसका नाम हो जाता है जातीय शासक, लेकिन यहाँ से मानने वाला है नहीं, पूरे देश यानी कि जो टोटल जो इम्पोर्टेड देश देश है उसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसका कहता है कि अफगानिस्तान के संसद का नाम सोरा हो जाता है। अफगानिस्तान के सांसद का जो नाम हो जाता है वो सोरा हो जाता है। अर्जेंटीना के संसद का नाम नेशनल कांग्रेस हो जाता है। इस इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट या वीडियो को पॉज करके रोक करके क्वेश्चन को जरूर लिखना भाई, सही बता रहा हूँ यार, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट ये क्लास चल रहा है आप सभी के लिए, किसी भी एग्जाम की बात करें तो खासकर तो SSC MTS, ठीक है ना। U U A S USA के संसद का नाम कांग्रेस हो जाता है। स्वीडन के संसद का नाम रिस्क दाग हो जाता है। दक्षिण अफ्रीका के संसद का नाम पार्लियामेंट हो जाता है। ब्रिटेन के संसद का नाम पार्लियामेंट हो जाता है। इजराइल के संसद का नाम ने सेट हो जाता है। नेपाल के संसद का नाम राष्ट्रीय सभा हो जाता है। जापान के संसद का नाम डायट हो जाता है और भारत के संसद का नाम संसदीय। इन सब का दोस्तों आपसे स्क्रीनशॉट एक बार जरूर ले लीजिएगा या वीडियो पॉज करके लिख लेना भाई, सही बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। अगले प्रश्न की बात करते प्रश्न नंबर नाइन। नाइन नंबर करें कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान गयासुद्दीन तुगलक कहाँ का गवर्नर था? तो ये पंजाब का गवर्नर था। Option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है दस नंबर, बयालीसवें संशोधन द्वारा भारत के संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य किस वर्ष जोड़ा गया? तो मौलिक कर्तव्य की बात करें कि यानी कि कब जोड़ा गया था फ्रेंड्स, तो ये उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। Option number C is right answer हो जाएगा उन्नीस सौ छिहत्तर।
अगला प्रश्न है कि इसरो द्वारा चंद्रयान वन मिशन को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? तो इस मिशन को फ्रेंड्स 2008 में लॉन्च किया गया था। Option number C is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया हुआ है बारह नंबर, भारतीय रेलवे किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा रेलवे घाट पुल का निर्माण कर रहा है? करें भारतीय रेल किस राज्य में दुनिया का सबसे लंबा रेलवे घाट पुल निर्माण कर रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Mizoram, sorry Manipur is right answer हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है तेरह नंबर, क्षुद्र ग्रह किन ग्रहों के बीच में पा, पाए जाते हैं? तो क्षुद्र ग्रह फ्रेंड्स मंगल और बृहस्पति के बीच में पाए जाते हैं, ठीक है ना। अगला प्रश्न है चौदह नंबर, थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूँ फ्रेंड्स ताकि टाइम बहुत कम और क्वेश्चन ज़्यादा करना है, ठीक है ना, इसीलिए थोड़ा थोड़ा सा फास्ट करवा रहे हैं। आपसे दिक्कत थोड़ा सा घबराइएगा मत, आराम से देखते चलिएगा, एक बार नहीं दो बार नहीं तीन बार देखिएगा ताकि समझ के जाइएगा, ठीक है ना। लाई हरोबा कहाँ का लोक नृत्य है? तो ये हो जाता है फ्रेंड्स हाई हरोबा की बात करें तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा बी, राजस्थान इज राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है पंद्रह नंबर, प्रथम दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाला कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स देविका रानी। किरण बेदी तो आईपीएस हो जाती है। मदर टेरेसा शांति के लिए शांति के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1913 में। रविंद्रनाथ टैगोर जी को भी साहित्य यानी लिटरेचर के लिए दिया गया था नोबेल पुरस्कार, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं, प्रश्न नंबर सोलह, अक्रिय गैस परमाणुओं के सबसे बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? अक्रिय गैस परमाणु के सबसे बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो इसके इलेक्ट्रॉनों की संख्या की बात करें तो आठ होते हैं। ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन आप सभी के लिए लिया गया है जो कि इंपॉर्टेंट हो जाता है। कौन सा रोग मच्छर द्वारा नहीं फैलता है? वो कौन सा रोग है फ्रेंड्स जो कि मच्छर द्वारा नहीं फैलता है? तो रैबीज ही एक ऐसा रोग है जो कि मच्छर द्वारा नहीं फैलता है। बाकी मलेरिया, फलेरिया, फाइलेरिया और डेंगू और ज्वर, ये तो सारे चीज़ फैलते हैं यार, ठीक है ना। अगला प्रश्न है अठारह नंबर, विश्व हीमोफीलिया दिवस किस दिन को मनाया जाता है? ये थोड़ा सा करेंटली क्वेश्चन है और सिलेक्टेड है, ठीक है ना। तो विश्व हीमोफीलिया दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह का सत्रह अप्रैल को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया है बीस नंबर, वह कौन सा पहला भारतीय राजा था जिसने मोहम्मद गोरी को हराया था? वह कौन सा प्रथम पहला भारतीय राजा था जिसने मोहम्मद गोरी को हराया था? तो मोहम्मद गोरी को हराने वाला था गुजरात का सोलंकी शासक मूलराज था। ऑप्शन नंबर डी ही इज राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है ट्वेंटी वन नंबर, भारत का राष्ट्रीय धरोहर पशु निम्नलिखित में से कौन सा है? तो हाथी इज राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है ट्वेंटी टू नंबर, सली अली सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो ये हो जाता है फ्रेंड्स जम्मू और कश्मीर में। Option number D is right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बाईस का ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है ट्वेंटी थ्री नंबर, सबसे अधिक सब्जी का उत्पादन किस देश में किया जाता है? तो सबसे अधिक सब्जी के उत्पादन की बात करें तो चीन हो जाता है और दूसरे स्थान पर फ्रेंड्स अपना भारत हो जाता है सेकेंड स्थान पर, ठीक है ना। अगला प्रश्न है ट्वेंटी फोर नंबर, निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1503 में भारत का पहला यूरोपीय किला बनवाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पुर्तगाल। Option number B is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया हुआ है प्रश्न नंबर पंद्रह, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी होती है? तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत की बात करें तो मध्य मंडल, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है ट्वेंटी सिक्स नंबर, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत की बात करें फ्रेंड्स तो ये उन्नीस सौ तिहत्तर में, option number A is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है ट्वेंटी सेवन नंबर, किस युग में मानव भोजन संग्रह करने लगा? यानी कि कौन से युग में जो आदि मानव थे वो अपना भोजन को यानी संग्रह करने लगे, जुटाने लगे? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नौ वर्ष। अगला प्रश्न है ट्वेंटी एट नंबर, गुप्तकालीन साहित्य का वर्ण युग किस किसके समय को कहा जाता है? तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के समय को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन, संघ राष्ट्र का गठन किस युद्ध के अंत किस युद्ध के अंत में हुआ था? तो इसकी बात करें तो प्रथम विश्व युद्ध के अंत में फ्रेंड्स हुआ था। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न वह धातु कौन सी है जो पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में पाई जाती है? इस क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना अनिवार्य है, ताकि देखते हैं कितने आप सभी के स्टूडेंट जो है वो एक्टिव हैं पढ़ने के लिए, ठीक है ना। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा इनमें जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर वीडियो पर कमेंट कीजिएगा थोड़ा सा, और शेयर और लाइक कर आ, थोड़ा सा मोटिवेट जरूर कीजिएगा हमको फ्रेंड्स। और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि अगला टॉपिक किस टॉपिक पर लाएं अगला वीडियो, ताकि आप सभी के लिए बहुत ही बेनिफिट हो फ्रेंड्स। और थोड़ा सा एक बार और कमेंट करके बता दीजिएगा कि जो एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो था वो आप सभी को चाहिए या केवल एमसीक्यू वाला वीडियो चाहिए, ठीक है ना। थोड़ा सा प्यारे इसका आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है ना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.